हेलो फ्रेंट्स वेल्कम अगें टूनीटा क्रेशन कैसे हैं आप से आज मैं आपके लिए ग्रोफर का ग्रोश्री मंतली शॉपिंग और लाई हूँ फ्रेंट्स जिसमें कई कटेगरीज हैं फ्रेंट्स नम्केन, मिठा, रिश्वाशर, बिस्केट्स, पिलो को आपको बारी, बारे से केक के बारे में पुरी डिटिल्स फता हूंगी फ्रेंट्स लाई, फ्रेंट्स यह हमारी कंपरेबल पिलो है फ्रेंट्स आप देख रहे हैं देखने तो आप देखते हैं ये ग्रोपर्स की कितनी वंडर फुल है पैकेजिंग बहुत ही अच्छी पैकेजिंग है इसमें कोई भी समान खराब नहीं होता है गेरता नहीं है वेस्ट नहीं होता है प्रेले में आप पैकेजिंग दिखा रही हूं यह हमारा फाइव लेटर का रिपाइट सब्सक्राइब यह तो आप दिखी रहे हैं तो डबे में आता ही है तो कफी अच्छी पैकेजिंग है इसको हमने सेनेटाइज कर लिए अब मैं आप इस पीलो का डिटेल्स दिखाती हू सबसे पहले मैं शुरुबात करती हूं कुछ नमकीन से जियाँ फ्रेंट फ्रेंट्स पास से देखिए वाइट कलर की है और चुने में बहुत ही नरव मुलायम है तो सर के नीचे रखने में भी बहुत ही कमफर्टेबल रहेगी डायमंट पिलो है यह इसका भी मैं आपको ड सब लोग मीठे से शुरुबात करते हैं मगर मैं कुछ चट पटे और नमकीन से स्टाट कर रही हूं कि देखिए यह हमारे ग्रूफर्स पीनट्स हैं टेस्टी पीनट्स जैसे कि आप सब जानते हैं पीनट्स बेशन में लपेट करके इसको फ्राई करते हैं हम लोगों बहुत ही टेस्टी लगती है बहुत ही अच्छी लगती है यह देख रहे हैं आप सब लोग कुन कुन से प्रोड़क् तरह तरह के मसाली हैं और यह हमारा फ्रेंड्स पार लीजी बिस्कीट से जो सबसे पुराना है बहुत ही पुराना है सभी ने अपने वच्पन से उसको देखा है यह डाल डीका पैकेट रद की काफी पुरानी पैकेजिंग अब हम स्टार्ट करते हैं यह चट पटा देखे सिर्फ मुझे 48 रुपए का पढ़ा है और इसमें भुजिया से टेस्टी मसाला पीनेट अलो भुजिया खटा मीटा कई साथी वराइटी का यह कॉम्बो पैक बनाए गया है इसकी पैकेजिंग भी बहुत ही अच्छी लग रही है और यह प्लास्टिक नेट में पैको कराया है एक बहुत अच्छा साइस का लुका आ रहा है अब हम आते हैं पारलेजी की तरफ यह देखिए फ्रेंट्स यह दो सब आप प्लूब इसके फायदे जानते हैं बिल्काइन के हूं से बना हुआ है यह बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है यह देखिए ऐसा इसके अंद पैकेजिंग होती है कि खुलेने और गिरेने ऐसे एक पैकेट है इसमें इस तरीके से साथ पैकेट्स रहते हैं इसके अंदर यह बड़ा पैकेट्स है और आप लोग जानते हैं बड़ी फैमिली है पारलेजी बड़े सभी को अच्छा लगता है और कभी आपको छोड़के भूग लगर यह पारलेजी खा सकते हैं या दूद नहीं है तो पानी में भी जिप करके पारलेजी खा सकते हैं तो बहुत ही तो लगता है यह कुछ थोड़ी इसी आप भूग भी शानत हो जाती कुछ दिए अब हम आते हैं में टेस्टी पीनट्स के पास दस रुपे का एक बढ़ कीज़ी का सब्सक्राइबाब करें लेकर सकते हैं डिए भी सकते का यह पारला जानते हैं कि दुछ क्राइबाब उन्attend ज्याओ इस सोरा है जैए मरन का पांस यृूफ प्रैज के दर लिखा हुआ है तो ये मिला इसका प्राइज हो ये है इसका प्राइज ब्लर करने लगता ज्यादा पास लिना के बारा रुपे का और यह मैंने चार पैकेट्स मंगा हैं एक दो तीन चार पैकेट्स मंगा हैं और अब यह हमारा है प्रिटाइनिया का नाइस टाइम बिस्किट आ फ्रेंट्स के देखने में बहुत अच्छे लगती कि इनके पर शुगर के हैं छोड़ मुझका है और अब नेक्स्ट आ रहा हमारा से मोर का इटम यह 200 ग्राम का फ्रेंट्स पैकेट्स है यह बेकरी के बिस्किट हैं यह देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं यह क्यों पर टुटी फ्रूटी चिप काई हुई है यह देखिए बहुत ही जितने खुबसूरत यह अरुमें लगते हैं उतने ही ज्यादा टेस्टी और क्रिस्पी एक खाने में लगते हैं मुझे विस्कित बहुत पसंदा आते हैं एक चार लाइने हैं चेचे बिसकिट्स आ जाते हैं इस में अस्टी रुपै का पकॉप को पढ़ा है और 200 क्राम का है बहुत ही बढ़ी भी और दूसरे जीराया के खेंके का और को यह से हैं और यह तो अश्यकि Tiny पाना हिए अ कि बिस्क्टित बढ़िया लगते हैं और अब हम आते हैं अपने सपाइस की तरफ मसाले जी हैं जो हर चीज के लिए जरूरी है सबजी दाल कोई भी चीजा बनाए रायता बनाए कुछ भी बनाए यह हमारा सब्जी मसाला जो हर सब्जी में आप डाल सकते हैं किसी भी सब्जी में इसकी सारी डीटेल्स दी हुई है कि इसमें कौन-कौन से इंविडेंट्स मिले हुए हैं कि देखिए और इसका दाम है यह पासिब लग करने लगता है आप यह पचास ग्राम का यह है और 33 रुपैस का दाम है बारा महिने की इसकी मैनिफेक्ट्रिंग का मतलब है कि बार इसको मैनिफेक्ट्र के बारा महिने के अंदर आपको यूज कर देना चाहिए दो सब्जी मसाले मैंने मंगा है यह चाट मसाला है यह पचास ग्राम का है और 35 रुपैस के भी मैने दो पैक्ट्स मंगा है इसमें सब्दिये में कौन-कौन से स्पैसे अम्चूर मिला हुआ यह 50 रुपैस का पैकेट है जिसको मैंने पहले भी एक बार क्याता रुसम मसाला मंगाया था फ्रेंट्स ट्रैसिपी होती है रुसम उसमें यह मसाला पड़ता है और यह हमारे छोले मसाला है यह पचास ग्राम का है और 35 रुपैस का प्राइज चोले के बारे मैं सब जानते कि एक चीज़ बहुत अच्छे लगती है कि चीफ एंड बेस्ट आइटम्स होते हैं फैंस पैकेजिंग इतनी अच्छी होती है साफ सुत्रा आइटम होता है कोई भी चीज़ आप डिरेक्ट यूज़ कर सकते हैं जैसे कि यह मसाले हैं यह दिखिए यह जवाइन के यह से खोला आपने डारेक्ट रूस कर लिया सकरेंस और 30 रुपेस का इम है सबसे बड़ी बात इसकी खासिए सबसे बड़ी है सब्सक्राइब के नीनibus राएदाइब करिंगे oh डाले पाल किमें कोई कंकर करी को नहीं कोई मिक्षे नहीं कुछ नहीं सौमर को असब सटरह कान बिल्कुल उत्रान और यह हमारे मेतिय के वीजे मेती सीट से मेथी दाना है जो हम बादी वाली चीज़ों में डालते हैं जैसे की घुमिया है बैंगन है यह तीस रुपए प्राइज इसका है और यह भी सो ग्राम का पैक्ट है फ्रेंड्स से मोर्गी प्रोड़क्ट काफी देते हैं ग्रोफर्स वाले मगर अच्छे प्रोड़क्ट च कैसे आपको बनाना है कैसे डालना है पूरा डीटेल अगर किसी को नहीं मालूम हो तो इनको पड़ करके वह अपना बना सकता है यह बड़ा बनाने का पूरा प्रोसेस नोन दे दिया है और उसके बाद पूरा असाला तो बहुत ही बड़ी लगी था हलके से मीच्छे घटे दही बड़े अच्छे लगते हैं अब हम आते हैं अपने लिश्वाश पार की तरफ यहां दोस्तों बरतन दोने का साबून यह इसका पूरा डीटेल से इसका यह देखिए यह प्राइज दस रुपए का एक है और यह से मैंने पांच यह साबून मंगा है जैसे का आप जान यह सत्रा रुपए का एक है और यह 200 ग्राम का एक पैकेट है तो यह मैंने चार मंगा हैं यह साबून की खासियत है कि पानी में ज्यादा भूलता नहीं है फ्रेंड्स चाहे डिश्वाश बार हो या पावर बार राइट हो कोई भी पानी में गूलते नहीं यह अब हम आ पानी मस्टर ओयल है जो एक किलो का पैक है और यह 160 रुपए का प्रेंड्स है यह मैं आपको इसके प्राइस बता रही हूं जो इन प्रोड़क्स के उपर पढ़े हैं बाकी हमें छूट मिला करके काफी चूट अच्छी खासी मिल जाती ग्रोफर की जो पुरे बिल में अभ प्राइस बोन रही है का पर लिखा हुआ है इसमें वही में घुमा फिरा के देख रही मुझे दिख जाए तो मैं आप लोगों को लिखा हूँ हां अभी मैं भी ढूंडी है इसलिए आपको प्रेक नजर आ रही है जब मैं प्राइस दून दोंगे उसका है तो आपको शोग यह देखे फ्रेंट्स मिल गया प्राइज की पंदा रुपय का है फ्रेंट्स पंदा रुपय का एक पैकित है फिलाल मैंने एक ही मंगाया हुआ है क्योंकि बच्चों को भी जादा पसंद है मुझे जादा पसंद नहीं है यह आगे हमारा सबसे पुराना डालडा रत बनस्पती एक किलो का है फ्रेंट्स और इसका प्राइज मैं आपको दिखाते हूं प्राइज किदा रिखा हुआ इसका सबसे पुराना है फ्रेंट्स हम लोगे 55 से आ रहा है रत का यह बनस्पती 130 र रुपय का है एक लीटर का पैकेट है तो एक मैंने कच्छी घानी का मंगाया है और यह सेव मोर का मस्टर्ड और तो मस्टर्ड और और फ्रेंट्स एक चीज़ हमारे भी बैग में ही रहेगी ग्रोपर पॉलितिन में से मैं उसको बाहर निकाल रही हूं देखते हैं क्या रह है है हाँ फ्रेंड्स यह है मरे चेट पटे अच्छा पिकल्स मिक्स्ट पिकल्स आप सब जानते हैं कि अचार का हमारे खानपार में कितना महत्तु है कि देखे नाइंटी यह 400 ग्रम का पैकिट है और 94 रुपीस का एक है तो ऐसे मैंने दो मंगा हैं किसी भी चीज के साथ आ प्रिजाल नहीं है कुछ भी नहीं है आप इससे खा सकते हैं दोस्तों और अब दोस्तों यह देखे मैं आपको बिल दिखा रही हूं कैश मुमो इस बार देखे कैसा आया कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है इसमें प्रिंट अगर आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आया लाइक कमेंट शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए प्लीज मेरे साथ बने रही है मुझे अपना प्यारा सयोग देते रही है मैं भी नहीं हूं मुझे आप सब के सयोग क्या हो शकता है अपनी यूटूब चैनल के परिवार को बढ़ाने के लिए और अगर एक नोट आप वो भी बताएए लव यू ओल बाई